Hello and welcome to the world wide post. दोस्तों, iran और israel के रिलेटेड बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। रिसेंटली israel ने ना iran की सिटी ISFAHAN को अपना निशाना बनाया है। याद रहे, israel ने iran के एक ऐसे शहर को अपना निशाना बनाया है जहां आपको iran के न्यूक्लियर साइट्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। I am repeating again, यहाँ पर आपको iran की ज़्यादा न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ देखने को मिलेंगी। इसी वजह से यहाँ पर जो है israel ने अटैक किया था। यहाँ पर एक मिसाइल से अटैक किया गया था, ड्रोन भी शामिल था, लेकिन पता नहीं israel ने ना ये अटैक को सही से सेट किया था या नहीं किया था, या फिर israel ने इंटेंशनली iran को बस डराने के लिए, समझाने के लिए ये अटैक किया था, क्योंकि ये अटैक सीधा सीधा ना जाकर गिरा iran के एक एयरपोर्ट के पास, जो आपको iran की सिटी ISFAHAN में ही देखने को मिलेगा। जैसा ही ये न्यूज़ मिली, यहाँ पर iran ने इमीडिएटली फ्लाइट्स ऑपरेशन को डाइवर्ट कर दिया। वेरियस एयरलाइन के फ्लाइट्स यहाँ पर डाइवर्ट हो चुके थे, उन्हें iran की तरफ से ऑर्डर दे दिया गया था और इमीडिएट बेसिस पर iran की एयरफोर्स और iran की इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड यहाँ पर एक्टिव हो चुकी थी। लेकिन आपके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए कि जी ठीक है, israel ने यहाँ पर अटैक किया है, लेकिन आखिरकार इसी पर्टिकुलर शहर को ही क्यों चुना? क्योंकि ऑब्वियसली iran कहीं ना कहीं दूसरे शहरों में भी बनाएगा ना न्यूक्लियर फैसिलिटी। तो देखिए, ये शहर की खास बात यह है कि यहाँ पर ना कई सारे न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के साथ साथ आपको iran की नतांस यूरेनियम सेंटर भी देखने को मिलेगा। और इस नतांस यूरेनियम सेंटर को आप कोई आम यूरेनियम एनरिचमेंट सेंटर बिल्कुल भी मत समझ बैठना, क्योंकि iran ने इस यूरेनियम सेंटर को जिस तरह से डिज़ाइन किया है, जिस तरह से ये डीप धरती के अंदर iran ने इस एनरिचमेंट यूरेनियम सेंटर को बनाया है, मान लो अगर कोई मिसाइल से भी इस एनरिचमेंट सेंटर पर अटैक होता है तो उस अटैक को भी ये एनरिचमेंट सेंटर झेल लेगा। इस तरह से iran ने इसको डेवलप किया है। इस यूरेनियम एनरिचमेंट सेंटर को धक्का भी नहीं पहुंचेगा। और पास्ट में इसको तोड़ने की बहुत ज़्यादा कोशिश की गई थी वेस्ट और israel के द्वारा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया था। याद रहे, ये iran का यूरेनियम एनरिचमेंट सेंटर iran को दो तरह से काम आएगा। पहला, न्यूक्लियर एनर्जी से iran बिजली बनाएगा। दूसरा ऑब्वियस बात है, न्यूक्लियर एनर्जी से iran न्यूक्लियर बम भी बनाने वाला है। और यहाँ पर ना गाइस, एक्सपीरियंस की जो कीमत होती है ना, हमें वो चीज़ मालूम होती है। iran को सालों से ये सब झेल झेल कर झेल झेल कर जो है अच्छी तरह से एक्सपीरियंस हो चुका था, इसलिए iran को पता था कि ऐसे सर्कमस्टेंसेस में ये चीज़ें इनके लिए काम आएगी। स्पेशली israel को ध्यान में रखकर ये ऐसा सेंटर बनाया गया था। और iran बहुत जल्द अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को बदल सकता है। याद रखिए, ये बात iran तब कह रहा है जब iran एक न्यूक्लियर देश बनने से सिर्फ एक कदम दूर है। हाइपोथेटिकली स्पीकिंग के हमें छः से आठ महीने में ना यह सुनने को मिल जाएगा कि iran ने एक सक्सेसफुल न्यूक्लियर टेस्टिंग किया है। अब iran एक न्यूक्लियर देश बन चुका है। मैं शॉक नहीं होऊंगा कल को अगर हमें मीडिया में ये सब खबरें देखने को मिले और सुनने को भी मिले। और देखो, Israel का ये अटैक ना iran की न्यूक्लियर प्रोग्राम पर पहली बार तो नहीं है, ये आज या कल की बात तो नहीं है। जितना israel अपने दुश्मन iran को जानता है ना, उतना ही iran अपने दुश्मन israel को भी जानता है। और ये देखकर ना मुझे israel की 2010 का अटैक याद आता है। israel ने इस नतांज़ न्यूक्लियर फैसिलिटी पर साइबर अटैक किया था। यहाँ पर israel ने iran के न्यूक्लियर फैसिलिटी वाले कंप्यूटर्स पर वायरस अटैक करवाया था। इस कंप्यूटर के अटैक के बाद यहाँ से iran ने साइबर वर्ल्ड की इंपॉर्टेंस को समझा। इस फील्ड में बहुत ज़्यादा iran ने मेहनत की और हम देख सकते हैं कि iran भी IT वाले मामलों में, साइबर अटैक वाले मामलों में बहुत आगे हो चुका है 2010 के बाद। अब आपके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए कि जी क्या iran इस अटैक का जवाब देगा? तो देखिए, मुझे नहीं लगता कि iran इस मिसाइल का जवाब देगा, क्योंकि यहाँ पर ना iran का air defence protection system active हो चुका था, जो हवा में ही मिसाइल्स को ख़त्म कर दिया था और iran ने israel के तरफ से आने वाले मिसाइल्स को भी मार गिराया था। वैसे भी यहाँ पर कोई न्यूक्लियर फैसिलिटी की कैजुअलिटी नहीं हुई या फिर ह्यूमन कैजुअलिटी हमें देखने को नहीं मिली, तो iran यहाँ पर मतलब ज़्यादा अटैक नहीं करने के चांसेस है। हाँ, iran ने सीधा israel को ये धमकी दे दी है कि अगर israel ने iran की टेरिटरी या फिर iran की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को टारगेट किया तो iran भी israel की न्यूक्लियर फैसिलिटी को टारगेट करेगा और israel की टेरिटरी को भी टारगेट करेगा। तो दोस्तों, क्या हम israel की इस हरकत को मिडिल ईस्ट वॉर की चिंगारी समझ सकते हैं या नहीं? क्या यूनाइटेड नेशंस इस वॉर को रोकने में काम आएगा? ये तो देखने वाली बात होगी। आपके व्यूज़ क्या है नीचे लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं उन्हें हार दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.